ना ही मुझे कोई फेम चाहिए था, ना ही रीच चाहिए था। सबसे पहले मुझे ज़रूरत थी और मेरी फैमिली को ज़रूरत थी, वो थी पैसे की। जब मेरी माँ खाना बनाती थी तो वो जो हम लोग मसाला पीसते हैं सिलबट्टे पे, वो उस पर पीसा करती थी और उनसे उनके हाथों में कट्स आ जाते थे और वो सारे मसाले, वो सारे मिर्च उनके हाथों में चले जाते थे। मेरी पहली कमाई जो मेरे हाथ में आई तो मैं वो एटीएम में रोने लगा। मुझे क्योंकि बिलीव ही नहीं हो रहा था कि हम लोग ऑनलाइन भी पैसे कमा सकते हैं। content creation सबसे बड़ा एक जरिया बन चुका है ऑनलाइन पैसे कमाने का। हाई पेइंग अर्निंग स्किल्स जो कि आपको इस साल एक millionaire बना सकता है। दोस्तों, एक लड़का जिसके पास अपनी पढ़ाई पूरी करने तक के पैसे नहीं थे, आज वो digital marketing और सोशल मीडिया ग्रोथ स्ट्रैटेजीज के वर्ल्ड टॉप टेन यूट्यूबर्स में से एक है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Raj Gupta A K A digital Raj, और आज मैं आया हूँ जोश टॉक्स के मंच पर अपनी लाइफ जर्नी के आपके साथ शेयर करने। और अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखते हो ना, तो मैं आपको दावा करता हूँ कि मैं आपको ही बताऊंगा कि आप अपने स्किल्स के बेसिस पर कैसे millionaire बन सकते हो। बट उसे जानने से पहले मैं आपको अपनी थोड़ी लाइफ जर्नी के बारे में बताना चाहता हूँ। मेरा नाम राज है, जैसे मैंने आपको बताया। सो मैं बिहार के कैपिटल सिटी पटना से हूँ। मैं एक बहुत ही मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूँ। मेरे पिताजी की एक छोटी सी दुकान है जिस पे ज़्यादा कमाई तो नहीं हो पाती है, इसलिए मुझे बचपन से ही पढ़ने में और अपनी पढ़ाई कंप्लीट करने में बहुत सारी दिक्कतें आई। लेकिन मैं गरीब ख़ानदान में पैदा हुआ, लेकिन आ, मैं बुद्धि का बहुत तेज़ था। और मेरी माँ ने एक शब्द मुझे बोला था, एक वाक्य मुझे याद है, उन्होंने बोला था कि बेटा तुम्हारी बुद्धि ही तुम्हारा धन है, तुम अपने बुद्धि से बहुत कुछ कर सकते हो। तो उन्होंने बोला कि कभी हार मत मानना लाइफ में, बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स आते हैं सभी के लाइफ में, तुम्हारी भी लाइफ में आएंगे, लेकिन तुम कभी हार मत मानना। तो उन्होंने मुझे बोला कि पढ़ाई कंप्लीट करनी है, चलो हम चलते हैं और पता करते हैं कि कैसे कर सकते हैं। तो उन्होंने मुझे काफ़ी सारे स्कूल्स में ले गए वो, और स्कूल्स की फ़ीस तो काफ़ी ज़्यादा हाई होती है, लेकिन मैं पढ़ने में काफ़ी ज़्यादा तेज़ था। तो फिर वहाँ से पता चला स्कॉलरशिप्स के बारे में, और फिर मेरी माँ ने बोला कि तुम स्कॉलरशिप में बैठो। स्कॉलरशिप में फिर मैंने बैठा और वहाँ पर अपनी पढ़ाई को कंप्लीट किया। क्लास वन से लेकर क्लास टेन तक मैं हर क्लास में रैंक वन लेते आया, और पूरे कॉलेज में नहीं, पूरे यूनिवर्सिटी में मैंने टॉप किया। सो उसके बाद कैंपस सिलेक्शन के लिए मैंने बीसीए से अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया। सो कैंपस सिलेक्शन के लिए बहुत सारी कंपनीज आई, एक बहुत बड़े एडटेक कंपनी में सिलेक्शन मेरा हुआ, आ, लेकिन मैंने वो जॉब नहीं किया। तो मेरे दोस्तों ने, मेरे कॉलेज के टीचर्स ने बोला कि ये क्या पागलपन कर रहे हो, तुम्हारी इतनी अच्छी कंपनी में जॉब लग गई है, तुम इत, इतनी गरीब खानदान से हो और तुम्हारी इतनी अच्छी जॉब लग गई है, तो तुम वो क्यों नहीं करना चाहते हो। तो मुझे पढ़ते पढ़ते ये एहसास हुआ कि सिर्फ किताबी पढ़ाई से ही मेरा नहीं चलने वाला है, सिर्फ ये करने से मैं एक बड़ा आदमी नहीं बन सकता हूँ। मुझे कुछ ऐसे स्किल्स आने चाहिए आज के ज़माने के हिसाब से कि मैं उससे अपने नॉलेज से अपने नॉलेज को मोनेटाइज कर पाऊँ। तो फिर मुझे पता चला कि हम लोग ऑनलाइन भी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। तो मैंने सर्च किया, रिसर्च किया तो मुझे पता चला फ्रीलांसिंग के बारे में कि फ्रीलांसिंग के ज़रिए भी हम लोग एक अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। लेकिन मेरे पास आ, कोई भी गैजेट या डिवाइस नहीं था सर्च करने के लिए, क्योंकि बचपन से ही हम फाइनेंशियल बहुत ज़्यादा कंडीशन हमारा ठीक नहीं था। तो मैंने अपने दोस्त के मोबाइल पर या फिर कंप्यूटर लैब में स्कूल के वहाँ पर सर्च किया फ्रीलांसिंग के बारे में कि फ्रीलांसिंग होता क्या है और उससे कैसे हम लोग रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। तो मैंने काफ़ी ज़्यादा स्किल्स को सीखते हुए फ्रीलांसिंग की और उससे मैंने कम समय में ही मैंने एक अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर लिया। मुझे आज भी याद है कि मेरी पहली सैलरी जो फ्रीलांसिंग से आई थी वो कुछ 118 डॉलर्स के करीब थी और उस टाइम का अगर हम लोग डॉलर की अमाउंट को देखें तो वो कुछ अड़सठ पैसे, अड़सठ रुपये चालीस पैसे थी। तो टोटलिटी में मेरे आठ हज़ार रुपये हुए थे। तो वो पहला आठ हज़ार जो मेरा कमाई था वो मुझे बिलीव नहीं हुआ कि हम लोग ऑनलाइन भी पैसे कमा सकते हैं। जब वो अमाउंट मेरे गूगल एडसेंस अकाउंट में आया तो आ, मैं मुझे यकीन नहीं, मुझे लगा कि ये फेक है, कल तक में तो ये गायब हो जाएगा। तो मैंने क्या किया कि उसको पूरा का पूरा आ, उस पेमेंट को मैंने निकाल लिया। तो जब वो पेमेंट मेरे हाथ में आया, वो आठ हज़ार रुपये, वो मेरी पहली कमाई जो मेरे हाथ में आई, तो मैं वो एटीएम में रोने लगा। मुझे क्योंकि बिलीव ही नहीं हो रहा था कि हम लोग ऑनलाइन भी पैसे कमा सकते हैं। सो वो पहली कमाई को मैंने अपनी माँ के हाथ में ला के दिया और आ, मैंने बोला कि माँ देखो, आप बोलते थे कि आप तुम्हारी बुद्धि ही तुम्हारा धन है, तो देखो मैंने अपनी बुद्धि का इस्तेमाल किया है, अपनी ब्रिलियंस का इस्तेमाल करके मैंने अपने स्किल को यूज़ करके पैसे कमाए। और उसके बाद मुझे और सपोर्ट मिला मेरे फैमिली से और मेरी सिस्टर से। और मुझे याद है कि आ, उसके बाद भी मेरी डेली की अर्निंग डॉलर्स में रेवेन्यू जनरेट होना शुरू हो गई थी। तो उस मंथ की पहली अर्निंग से मैंने आ, अपनी माँ के लिए एक mixer खरीदा था। राइट, लोग क्या होता है कि जब पैसे आ जाते हैं तो वो गाड़ी खरीदते हैं, महंगे महंगे कपड़े खरीदते हैं, मोबाइल खरीदते हैं। मैंने क्या खरीदा? mixer खरीदा। क्यों? क्योंकि मुझे याद है कि उस टाइम जब मेरी माँ खाना बनाती थी तो वो जो हम लोग मसाला पीसते हैं सिलबट्टे पे, वो उस पर पीसा करती थी और उनसे उनके हाथों में कट्स आ जाते थे और वो सारे मसाले, वो सारे मिर्च उनके हाथों में चले जाते थे। आप सोच भी नहीं सकते हो कि कितना ज़्यादा उस टाइम उनको पेन होता होगा। लेकिन वो अपने चेहरे पे एक शिकन नहीं दिखाती थी, वो कभी नहीं रोती थी और मुझे हमेशा वो मोटिवेट करती थी कि सब सही चल रहा है, लेकिन मैं उनकी मजबूरी समझता था। इसलिए मुझे याद है कि मैंने अपनी पहली अर्निंग से जो अमाउंट मैंने उनको दिया, उसके बाद मैंने सबसे पहले उनके लिए एक mixer खरीदा और उसके बाद मेरी फैमिली ने वो सारी चीज़ें खरीदी जो उनकी ज़रूरत थी। सो, आप अपने स्किल्स के बेसिस पर भी ऑनलाइन एक अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो। और आज मैं आपको बताने वाला हूं ऐसे ही हाई पेइंग अर्निंग स्किल्स जो कि आपको इस साल एक millionaire बना सकता है। तो सबसे पहला स्किल है फ्रीलांसिंग। फ्रीलांसिंग को अगर मैं आपको आसान शब्दों में समझाऊं तो फ्रीलांसिंग में आप किसी दूसरी कंपनी, दूसरे बिजनेसेस के लिए काम करते हो और वो दूसरा व्यक्ति आपको उसके बदले पैसे देता है। लेट सपोज अगर आपको आर्टिकल्स लिखने आता हो, आपको वर्ड या एक्सेल पर काम करने आता हो, या फिर आप एक हाउस वाइफ हो, आपको कुकिंग के वीडियोस बनाने आता हो, तो आप क्या कर सकते हो, आप अपने उस नॉलेज को, अपने उस स्किल को दूसरे व्यक्ति या दूसरे बिजनेस के लिए करके आप जो है उससे पैसे कमा सकते हो। इसको करने के लिए आपको जो है कुछ प्लेटफॉर्म्स है, जैसे कि आपको फाइवर डॉट कॉम हो गया, फ्रीलांसर डॉट कॉम हो गया, अपवर्क डॉट कॉम हो गया, ऐसी बहुत सारे सैकड़ों फ्रीलांसिंग के वेबसाइट्स हैं जहां पर आप अपना अकाउंट बना सकते हो और वहां से आप अपनी शुरुआत कर सकते हो। सेकंड, आपकी हाई अर्निंग स्किल हो सकती है content creation. अब content creation का मतलब सिर्फ ये नहीं हुआ कि आपको वीडियोस ही बनाने हैं। content creation वो कुछ भी हो सकता है जो कि आप खुद से क्रिएट कर रहे हो और उसको आप मोनेटाइज कर पा रहे हो। लाइक अगर आपको आप पिक्चर्स क्लिक करते हो और उसे पब्लिक शो करते हो, आप आर्टिकल्स लिखते हो, वेबसाइट पर आप जो है ब्लॉग लिखते हो, वीडियोस बनाते हो, तो वो सभी कुछ content creation में आता है। तो content creation करने के लिए भी आपको जो है एक नीश या कैटेगरी डिसाइड करनी होती है और उसके बाद आपको उस पर काम करना होता है। अगर मैं आपको शेयर करूं कि मैंने content creation कैसे शुरुआत की, सो content creation मैंने फ्रीलांसिंग करने के बाद की, क्योंकि मुझे शुरुआत में फेम नहीं चाहिए था, मुझे सबसे पहले चाहिए था पैसे, राइट। किसी भी क्रिएटर का सबसे पहला गोल जो होता है पैसे ही कमाना होता है। तो ना ही मुझे कोई फेम चाहिए था, ना ही रीच चाहिए था, सबसे पहले मुझे ज़रूरत थी और मेरी फैमिली को ज़रूरत थी, वो थी पैसे की। तो मैंने फ्रीलांसिंग को सीखते हुए उसके बाद मैंने content creation किया और सिर्फ दो तीन महीनों में ही मैंने अपने चैनल को मोनेटाइज कर लिया। जैसे मैंने आपको बताया कि मिलियंस में व्यूज़ आए हैं, मिलियंस में व्यूअर्स हैं जो कि content creation सीखना चाहते हैं, और अगर आप कमेंट्स को चेक करोगे तो वहां पर आपको एक भी हेट कमेंट्स नहीं दिखेगा, राइट। मेरे जीरो हेटर्स है क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मेरे वीडियोस को देखा है, उन्हें वो कंटेंट समझ में आया है, उन्होंने उस कंटेंट को अपने लाइफ में इंप्लीमेंट किया है, अपने चैनल पर इंप्लीमेंट किया है, और मेरे बताने तरीके से वो भी अपने चैनल को जो है काफ़ी ज़्यादा हद तक मोनेटाइज कर पाएँ। सो अभी तक मैंने लाखों क्रिएटर्स को बनाया है और मुझे ये देखकर बहुत ज़्यादा खुशी होती है क्योंकि आ, मैं हमेशा से चाहता था कि मेरे काम से लोगों के लाइफ ट्रांसफॉर्म हो, लोगों की लाइफ सुधरे और वो जो है एक सही रास्ते पे चले। तो जब मैं देखता हूँ कि लोग जो है मेरे वीडियोस को देख रहे हैं, मेरे कंटेंट से वो सीख रहे हैं, तो इस चीज़ की मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है। और आ, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं ही एक ऐसा इकलौता टेक यूट्यूबर हूँ जो कि अपने सब्सक्राइबर से, अपने व्यूअर से लाइव फेस टू फेस बात करता हूँ, राइट। मैं जूम कॉल पे पचास साठ हज़ार लोगों से एक साथ बात नहीं करता हूँ, मैं वन टू वन बात करता हूँ अपने सब्सक्राइबर से, व्यूअर से। लोग पूछते हैं कि तुमने content creation करके क्या हासिल किया है, क्या अचीव कर लिया है, तो मैं उनको जवाब देता हूँ कि मैंने जनता कमाया है। आज आप देखोगे तो मुझे ऑल ओवर वर्ल्ड से जो है कमेंट्स आते हैं, डीएम्स आते हैं, कॉल्स आते हैं कि आप हमारे जो है सॉल्यूशन प्रोवाइड करो। तो मैंने वो ट्रस्ट, वो बिलीव को जो है वो हासिल किया है। उसी के साथ मैंने अपनी फैमिली के वो सारी चीज़ें, वो सारी ज़रूरतों को पूरा किया है जो उनको, जो वो डिज़र्व करते हैं। लाइक हमारा खुद का अपना घर हो गया, हमारी गाड़ी हो गई, या फिर हमने छोटी-छोटी चीज़ें जैसे एसी हो गया, वॉशिंग मशीन हो गई, या फिर टीवी हो गया, तो ये सारी चीज़ें जो है content creation करके मैंने जो है हासिल किया है। तो ये चीज़ जो है आप भी कर सकते हो। इसके लिए बस आपको जो है अपनी स्किल्स को जो है सुधारना है, उस पर आपको काम करना है और आप जो है इसको बहुत अच्छा, आप इससे अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो। ऐसे ही आपका थर्ड स्किल है एफिलिएट मार्केटिंग। एफिलिएट मार्केटिंग के बारे में बोलूं तो ये एक ऐसी चीज़ है जहां पर आप बिना अपना चेहरा दिखाए, बिना अपनी आवाज़ रिकॉर्ड किए, जैसे कि आपको content creation में यूट्यूब या इंस्टाग्राम पर करना पड़ता है, या फिर बिना ज़्यादा मेहनत के ही आप एफिलिएट मार्केटिंग से अच्छी खासी रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो। एफिलिएट मार्केटिंग का अगर मैं आपको आसान शब्दों में डेफिनेशन बताऊं, so affiliate marketing is a marketing model in which we promote someone else products और सर्विसेज। इसमें क्या होता है कि आपको जो है किसी दूसरे दूसरे या तीसरे कंपनीज के प्रोडक्ट्स सर्विसेज को प्रमोट करना होता है, रिव्यू करना होता है और वो कंपनी की जब सेल्स होती है तो उसका आपको कमीशन मिलता है। इसको करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपनी नीश को डिसाइड करना होगा, आपकी इंटरेस्ट को डिसाइड करना होगा। लेट सपोज आपको टेक पसंद है, टेक आपको अच्छा लगता है, या फिर आपको सिंगिंग करना अच्छा लगता है, आपको खाना बनाना पसंद है, वो कोई भी नीश, कोई भी इंटरेस्ट वो आपके ऊपर हो सकती है। सो, इसको करना कहाँ पर होगा? तो जैसे मैंने आपको बताया फ्रीलांसिंग के बारे में, content creation के बारे में, सो आप वही करते, उसी को करते हुए आप एफिलिएट मार्केटिंग भी कर सकते हो। लेट सपोज आप एक फ्रीलांसर हो, आप वेबसाइट पे अपने ब्लॉग्स लिखते हो, लाइक आप टेक के ऊपर आर्टिकल्स लिखते हो, तो आप टेक गैजेट्स के ऊपर भी आर्टिकल्स लिखोगे, ब्लॉग लिखोगे। लेट सपोज आप एक हाउस वाइफ हो और आप यूट्यूब या इंस्टाग्राम पर वीडियोस बनाते हो, तो आप खाने बनाने के प्रोडक्ट्स को रिव्यू करोगे, उन्हें प्रमोट करोगे, है ना? तो वहां पर आप एफिलिएट मार्केटिंग कर सकते हो। सो एफिलिएट मार्केटिंग करने से पहले आपको जो है एफिलिएट लिंक जनरेट करना होता है, और ये भी कोई ज़्यादा हार्ड काम नहीं है, बहुत आसान है, इसकी भी आप टेंशन नहीं लो। एफिलिएट लिंक को जनरेट करने के लिए आपको पहले से ही बहुत सारे ऐसे एफिलिएट प्रोग्राम्स चल रहे हैं, जैसे कि अमेजॉन एफिलिएट हो गए, फ्लिपकार्ट एफिलिएट हो गए, या फिर कुछ प्रोडक्ट्स या सर्विस के खुद के ही अपने एफिलिएट प्रोग्राम्स होते हैं। सो बस आपको उसे ज्वाइन कर लेना है और वहां से आपको एफिलिएट लिंक को जनरेट कर लेना है। देन आपको अपने उस ब्लॉग, अपनी वेबसाइट के ब्लॉग या आर्टिकल्स में उस लिंक को ऐड कर देना है, या फिर आपको अपने यूट्यूब वीडियोस, इंस्टाग्राम वीडियोस में उसे इंक्लूड कर देना है और वहां से आप एफिलिएट मार्केटिंग कर सकते हो। और अगर आपके पास अपनी खुद की वेबसाइट नहीं है या फिर आप वीडियोस नहीं बनाते हो तो भी आप एफिलिएट मार्केटिंग कर सकते हो फेसबुक एड्स के जरिए, इंस्टाग्राम एड्स के जरिए, गूगल एड्स के जरिए, और आप एफिलिएट मार्केटिंग से अच्छी खासी रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो। इसी तरीके से आपकी fourth high paying earning skill हो सकती है डिजिटल कोचिंग। अच्छा, डिजिटल कोचिंग का डेफिनेशन देने से पहले आई होप आपको कोचिंग के बारे में तो पता ही होगा, जहां पर एक टीचर अपने स्टूडेंट को किसी टॉपिक पर या किसी सब्जेक्ट पर सिखाता है। Digital coaching is exactly the same, लेकिन वो काम आप डिजिटली करते हो। वहां पर आप अपने नॉलेज या स्किल को मोनेटाइज कर सकते हो। लेट सपोज आप एक स्टूडेंट हो या फिर आप एक हाउस वाइफ हो, गृहिणी हो, और आपको खाना बनाना पसंद है, आपको खाने बनाने की अच्छी नॉलेज है, तो आप उसके ऊपर डिफरेंट कोर्सेज लॉन्च कर सकते हो और उससे आप जो है अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो। आप अपनी वेबसाइट पर उसे लॉन्च कर सकते हो और वहाँ से आप एक मेंटोर बन सकते हो। सो, इसको करते कैसे है वो बताने से पहले I would like to tell why I started digital coaching. So बचपन से ही मुझे सीखने का और सिखाने का बहुत ज़्यादा शौक रहा है। सो, मैं किसी के भी गैजेट को एक मिनट में ही एक्सेस कर लेता था। हाँ, भले बात है कि मैं मेरे पास कोई गैजेट नहीं था क्योंकि मैं फाइनेंशियली वीक था और मेरे परिवार में किसी के पास भी कोई गैजेट, कोई स्मार्टफोन नहीं था। लेकिन मेरे आस पड़ोस के लोग, मेरे दोस्त मेरे पास आते थे बचपन में ही और मुझसे पूछते थे कि राज ये सेटिंग कैसे करनी है मोबाइल की, या फिर मोबाइल लॉक हो गया इसे अनलॉक कैसे करें, जीमेल पर अपना अकाउंट कैसे बनाएं, यूट्यूब इंस्टाग्राम कैसे अकाउंट बनाएं या डाउनलोड करें। सो मैं उन्हें तुरंत बता देता था और वो ये इन्फॉर्मेशन लेके मेरे से सॉल्यूशन लेके वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाते थे और मैं भी बहुत ज़्यादा खुश हो जाता था कि मैं उनकी हेल्प कर पा रहा हूँ। सो मैं रियलाइज़ किया मैंने रियलाइज़ किया कि मैं इसी के लिए बना हुआ हूँ, मुझे अपनी नॉलेज को शेयर करना है, लोगों की हेल्प करना है, उन्हें सही रास्ता दिखाना है। तो मैं content creation और फ्रीलांसिंग करते करते मैंने डिजिटल कोचिंग स्टार्ट की और मैंने एक स्किल बेस्ड प्लेटफॉर्म का निर्माण किया जिसका नाम है digital Raj courses dot com और अभी तक उस पर पाँच हज़ार व्यूअर्स ने डिफरेंट स्किल्स जैसे कि affiliate marketing, digital marketing, content creation mastery, photo and video editing, make money online, इन सभी डिफरेंट स्किल्स को उन्होंने सीखा और आज वो एक अच्छी एडटेक कंपनी में जॉब कर रहे हैं या तो वो content creation के जरिए लाखों कमा रहे हैं। सो, इसी तरीके से आपकी फिफ्थ और final high paying earning skill हो सकती है मार्केटिंग स्किल और प्रोडक्ट स्केलिंग स्किल। अच्छा, आप लोगों को लग रहा होगा why I am emphasizing on learning skills, मैं स्किल सीखने के लिए इतना क्यों बोल रहा हूँ। देखो दोस्तों, स्किल्स आपकी भविष्य की कमाई है। अगर आप किसी एक स्किल में निपुण हो जाते हो ना, तो वो स्किल आपको एक हाई पेइंग जॉब दिला सकती है और आपको एक हाई रेवेन्यू जनरेट करने में मदद कर सकती है। ऐसे ही एक स्किल है मार्केटिंग स्किल। चाहे आप content creation कर रहे हो, आप फ्रीलांसिंग कर रहे हो, आप डिजिटल प्रोडक्ट्स बना रहे हो, आप खुद के प्रोडक्ट्स बना रहे हो, फाइनल कॉल टू एक्शन आपका सेल ही होता है। और किसी भी कंपनी, शहर या फिर कंट्री की इकोनॉमी को रन करने के लिए भी सेल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आज हमारी कंट्री में सेल ना हो तो हमारी इकोनॉमी गिर जाएगी, जैसा कि आप लोगों ने कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के टाइम देखा ही होगा। लेकिन उस टाइम भी एक सेक्टर ऐसा था जो कि सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल था, वो था digital marketing और content creation का। सो आप समझ सकते हो कि ये स्किल आपके लिए कितना ज़्यादा महत्व रखता है और आपको एक प्रोडक्ट को बेचने आना चाहिए। ऑर्गेनिक तरीके, इनऑर्गेनिक तरीके, ड्रॉप शिपिंग, ड्रॉप सर्विसिंग, आपको सारे मार्केटिंग स्किल्स की नॉलेज होनी चाहिए। सो मैं आज के यूथ को या फिर किसी भी एज ग्रुप को, चाहे आपकी उम्र आठ साल हो या फिर अस्सी साल हो, आप अपने स्किल्स को बेहतर बना सकते हो। और अगर आपको अपने परिवार का पहला millionaire बनना है तो बस आप छः महीने या फिर एक साल अपने आप पर काम करो, अपने आप पर मेहनत करो, स्किल्स को सीखो, आपको सक्सेसफुल बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। मैंने ये रैग टू रिचेस की जर्नी बहुत नज़दीक से देखी है। जब मैं एक छोटे शहर से इतना आगे आ सकता हूँ, इतना कुछ कर सकता हूँ, जोश टॉक्स जैसे इतने बड़े मंच पर आ सकता हूँ, तो ये आप भी कर सकते हो। और इसके लिए मैं जोश टॉक्स को तहे दिल से शुक्रिया करना चाहता हूँ कि उन्होंने मुझे इस मंच पर बुलाया, इस प्लेटफॉर्म पर बुलाया, जिससे कि मैं अपनी जर्नी आपके साथ शेयर कर पाऊँ, आपको इंस्पायर कर पाऊँ। क्योंकि मैं पिछले तीन चार सालों से मैं खुद जोश टॉक्स को फॉलो करते आया हूँ। जोश टॉक्स के पर मैं सॉल्यूशंस ढूंढता था, यहाँ पर मैं इंस्पायर होने के लिए आता था और देखो आज मैं खुद आके आपको अपनी लाइफ जर्नी के बारे में बता रहा हूँ, आपको इंस्पायर कर रहा हूँ। तो ये मेरे लिए बहुत ही बड़ी बात है और ये बिल्कुल अनबिलीवेबल है। So thank you so much Josh Talks, आपने मुझे यहाँ पर बुलाया और यूथ को और डिफरेंट एज ग्रुप को इंस्पायर करने का मौका दिया है। सो आई होप दोस्तों आपको इस वीडियो से बहुत कुछ जानने को मिला होगा, आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर देना, जोश टॉक्स चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर देना। जोश टॉक्स आपसे मिलेगा ऐसे ही किसी नए इंस्पिरेशनल और सॉल्यूशन ओरिएंटेड वीडियो पे। Till then keep smiling, keep learning and keep growing. जय हिंद, जय भारत।
इसने इसने ढेर सारा इंस्पायरिंग स्टोरी एक से एक बढ़ के बिहारी के एकरा पर देखेला मिलतो, जेकर नाम है josh Talks Bihar। तो जोश टॉक बिहार के भाई बढ़िया से सब्सक्राइब वब्सक्राइब कर ले हूँ, घंटा उंटा दबा दे हूँ कि नोटिफिकेशन आते रहे। अरे जब मन होले उदास तो खोल लेल की जोश टॉक बिहार, ओकर बाद देखल की मन के तरोताजा कैलके, एकदम मोटिवेशन लेलके, काम शुरू कैलके, सफलता कैसे नहीं मिलते, एकदम मिलते, झंडा गाड़ देबो।